Hello student, welcome to my channel home science exam master. हमारे यूजीसी नेट एग्ज़ाम की जो नई श्रृंखला मैंने स्टार्ट की है, जो कि आपके प्रवक्ता परीक्षा डिग्री कॉलेज और साथ ही साथ में राजस्थान प्रवक्ता परीक्षा के लिए भी बहुत उपयोगी होगी और प्रश्न निश्चित रूप से इसी प्रकार से आपको देखने को मिलेंगे। जितना ज़्यादा हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं, उतना ही ज़्यादा हमारी तैयारी को स्ट्रेंथ मिलती है। ओके, तो इसी के साथ आज का हमारा पहला प्रश्न है, अन्न अनाज प्रदान करता है, मतलब अनाज प्रदान करता है। अनाज से क्या चीज़ें मिलती है? ऊर्जा, आयोडीन, विटामिन ए और प्रोटीन। तो कूट की सहायता से सही उत्तर ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर जो हो जाता है कि अन्न क्या चीज़ प्रदान करता है, या हमें प्रदान करता है ऊर्जा प्रदान करता है और प्रोटीन प्रदान करता है। ऑप्शन नंबर बी जो है वह हमारा करेक्ट हो जाता है। मनुष्य के जीवन के लिए अनाज सबसे महत्वपूर्ण है, जिसके द्वारा व्यक्ति विभिन्न प्रकार के प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन प्राप्त करता है, जिससे शरीर में ऊर्जा मिलती है। विटामिन ए फल एवं सब्जियों से प्राप्त होता है। आयोडीन जो शरीर को घेघा नामक रोग से बचाता है, वह किसमें, किससे, नमक से प्राप्त होता है। ठीक, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट है, देह में लौह अवशोषण को, अवशोषण के जाने माने या प्रसिद्ध बढ़ावक इन्हेंसर हैं। क्या है? Ascorbic acid, folic acid, lactoferrin या पॉलीफिनॉल्स। तो आपको बताओ कि जो हमारा आयरन है उसका अवशोषण, ठीक है, उसका एब्जॉर्प्शन हमारी बॉडी में करने के लिए कौन से ऐसे हैं जो कि उसको इन्हेंस करते हैं, प्रो-, प्रोत्साहित करते हैं, बढ़ावा देते हैं कि बॉडी में हमारा आयरन क्या हो, ठीक प्रकार से एब्जॉर्ब हो। सही संयोजन ज्ञात कीजिए, ascorbic acid, folic acid, lactoferrin और पॉलीफिनॉल्स। तो इसमें से जो हमारा सही उत्तर हो जाता है वह होता है हमारा ऑप्शन नंबर ए, पहला और दूसरा सही है। एस्कॉर्बिक एसिड, जिसको क्या हम विटामिन सी के नाम से भी जानते हैं, इसका रासायनिक नाम ही एस्कॉर्बिक एसिड है, क्या विटामिन सी और फॉलिक एसिड, ठीक, या या, या फॉलिक एसिड जो है ये क्या करता है, यह खून की वृद्धि में सहायक होता है। शरीर में लौह तत्व की कमी से लौह रक्ताल्पता नामक रोग हो जाता है, जिसको कि हम अनीमिया कहते हैं। महिलाओं में अनीमिया रोग प्रायः होता है, जिसका मुख्य कारण लौह तत्व की कमी है। यह हरे पत्तेदार सब्जियों एवं गाजर, अमरूद आदि फलों में पाया जाता है। शरीर में लौह अवशोषण के जाने माने या प्रसिद्ध बढ़ावक में एस्कॉर्बिक एसिड अर्थात विटामिन सी तथा एवं फोलिक एसिड महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है वह करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चक्रीय मीनू में समाविष्ट है। चक्रीय मीनू जो है उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं? निश्चित अंतराल पर मेन्यू का घूर्णन, सात दिवसीय मेन्यू, निर्धारित मेन्यू या दिन का मेन्यू। तो निश्चित मेन्यू में क्या-क्या चीज़ें समाविष्ट हैं? तो इसमें ये जो है निश्चित अंतराल पर मेन्यू का घूर्णन, सात दिवसीय मेन्यू और निर्धारित मेन्यू। तो पहला, दूसरा और तीसरा क्या हो जाता है? हमारा करेक्ट हो जाता है। ये चीज़ें हैं, बल्कि जो दिन का, एक दिन का मेन्यू जो होता है वो मेन्यू ऑफ द डे वो एक अलग है, ठीक। तो यहाँ पर पहला, दूसरा और तीसरा हमारा सही होता है। और हम कूट देखेंगे तो कूट में हमारा सही संयोजन ज्ञात कीजिए, इसी का कूट है ये। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए जो है यह हमारा करेक्ट होता है। कौन सा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा शिशु के वस्त्रों के लिए सर्वाधिक उपयुक्त बाजू है leg leg of mutton, saddler, kimono या रेगुलर। तो कूट की सहायता से सही उत्तर बताइए। तो शिशु के वस्त्रों के लिए सर्वाधिक उपयुक्त बाजू कौन सा है? तो इसमें से हम एक चीज़ जानते हैं कि जो रेगुलर स्लीव है वह तो बिल्कुल करेक्ट हो जाती है। किमोनो क्या होती है, या स्लीव अलग से नहीं जोड़ी जाती है, बल्कि वो जो ये हमारा जो ड्रेस होता है उसी में यहीं से वो क्या मतलब उसमें कोई अलग से कटिंग इसमें नहीं की जाती। ये इसी ड्रेस के साथ आप चाइनीज़ स्टाइल में जो ड्रेस रहते हैं वहाँ पर आप देखेंगे उसी में जुड़ा हुआ, जैसे कि हमारा काफ्तान वाला कुर्ता होता है उसी टाइप का होता है किमोनो स्लीव, ठीक है। और रेगुलर स्लीव क्या होती है, ये यहाँ जैसे मान लीजिए हमारा नेक पोर्शन है तो यहाँ पे शोल्डर से आस्तीन ना जुड़ करके यही नेक से इस तरह से जुड़ जाती है। ये मैंने बना दिया आपको, शायद आपको समझ में आए। तो ये कौन सी स्लीव होती है, ये आपकी रेगुलर स्लीव है। और किमोनो क्या है, उसी ड्रेस में ही अटैच रहती है, उसको बिल्कुल भी अलग से नहीं किया जाता। जो कि रेगुलर स्लीव क्या है, वो गले के पास से आस्तीन वाली जगह से नहीं जोड़ी जाती, बल्कि यहाँ गले से सीधा जोड़ी जाती है। तो आपका थर्ड और फोर्थ क्या है, ऑप्शन नंबर डी जो है वह करेक्ट हो जाता है कि शिशु के वस्त्रों के लिए सबयुक्त सबसे उपयुक्त बाजू कौन सा है, तीसरा और चौथा हमारा सही हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा सूती वस्त्र की चमक, मजबूती और रंगाई बढ़ाने के लिए उसमें दिया जाने वाली रासायनिक परिसज्जा या परिष्करण है। क्या क्या चीज़ें हैं सूती वस्त्र की चमक और मजबूती को बढ़ाने के लिए? फुलिंग है, क्रेबिंग है, ब्लीचिंग है, मर्सराइजेशन है, ठीक है। तो नीचे दिए गए कूट की सहायता से समुच्चय बताइए। अब इन्होंने कूट दे रखा है, उसकी सहायता से आपको बताना है कि सूती वस्त्रों में कौन-कौन सी परिसज्जा की जा की जाती है। तो यहाँ पर जो ये है आपकी चमक बनाने के लिए, ये आपकी ब्लीचिंग और मर्सराइजिंग की परिसज्जा क्या उसमें चमक बढ़ाने के लिए की जाती है। तो यहाँ पर आपका कौन सा सही हो जाता है, ऑप्शन नंबर सी जो है वह करेक्ट हो जाता है, तीसरा और चौथा, ठीक है, तीसरा और चौथा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। सूती वस्त्र की चमक और मजबूती और रंगाई को बढ़ाने के लिए उसमें दिए जाने वाली रासायनिक परिसज्जा में ब्लीचिंग तथा मर्सराइजिंग का प्रयोग जो है वह सर्वाधिक किया जाता है। रासायनिक परिसज्जा पूछ रहा है, ठीक है, किया जाता है। ब्लीचिंग में chlorine C A O C L two फिटकरी का प्रयोग किया जाता है। किसका? क्लोरीन या फिटकरी का प्रयोग किया जाता है, जिससे कि उसकी चमक एवं मजबूती एवं रंग बना रहता है। तो ये आपका करेक्ट हो जाता है, आपका ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, किण्वन से क्या बढ़ता है? किण्वन से पाचनशीलता, कैल्शियम, विटामिन ए, कुल प्रोटीन। तो किण्वन से क्या चीज़ बढ़ती है? पाचनशीलता में क्या होती है? वृद्धि होती है किण्वन से। ये मैंने आपको <clears throat> बताया था कि किण्वन वाला जो, जो कि खमीरीकरण की क्रिया होती है उसमें क्या है, इसमें क्या होता है, पाचनशीलता में वृद्धि होती है। और किण्वन एक कैसी प्रक्रिया है? किण्वन एक जैव रासायनिक प्रक्रिया है। कौन सी? जैव रासायनिक प्रक्रिया है, और जिसमें जटिल कार्बनिक यौगिकों का सूक्ष्म सजीवों द्वारा ऑक्सीजन की उपस्थिति में सरल कार्बनिक यौगिकों में विघटन हो जाता है। किण्वन से पाचनशीलता बढ़ती है। खमीरीकरण द्वारा उत्पन्न कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्थापक का कार्य करती है। खमीर मिलाकर ही अधिकतर डबल रोटी, नान रोटी, विशेष पिज्जा बेस आदि बनाए जाते हैं। ठीक, तो यहाँ इससे क्या बढ़ता है? किण्वन से क्या बढ़ती है? पा, पाचनशीलता बढ़ती है। अगला है, सूची एक में दिए गए, सूची एक में दिए गए खाद्य पदार्थों को सूची दो के समृद्ध पोषक तत्वों के साथ सुमेलित कीजिए। तो इसमें जो पोषक तत्व है, ये खाद्य पदार्थ है, इसमें कौन सा किसके साथ में मैच होगा? ठीक, पपीता, संतरा, खजूर, रागी। तो सबसे पहले अगर रागी की बात हम करें तो गरीबों के दूध के नाम से भी हम इसको जानते हैं। और ये किस चीज़ से इनरिच होता है रागी? आपका गरीबों के दूध की बात करते हैं तो ये किससे सबसे ज़्यादा, किसमें? कैल्शियम है, ठीक है। तो ये इसमें कैल्शियम से यह समृद्ध होता है। किससे समृद्ध होता है? कैल्शियम से समृद्ध होता है। तो अगर हम सबसे पहले रागी से कैल्शियम को पकड़ लें तो यहाँ से आ जाएगा डी का दूसरा, ठीक है, डी का दूसरा। फिर उसके बाद पपीता किसके, जो पीले जो फल हैं, आपका आम है, पपीता है, तो ये सब किसके लिए? विटामिन ए के लिए। तो पपीता विटामिन ए के लिए हो गया। संतरा सिट्रस फ्रूट है, सिट्रस फ्रूट है तो उस किसमें क्या, उसमें विटामिन सी पाई जाएगी, अभी मैंने आपको बताया था एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। और फिर उसके बाद खजूर की बात करते हैं। खजूर में क्या पाया जाता है? खजूर ही लास्ट में बचता है, तो खजूर आयरन का रिच सोर्स होता है। तो इस तरह से हम देखते हैं ये चारों चीज़ हमको मिल जाती है। और साथ ही साथ में जब हम इधर इधर नीचे कूट भी दिया हुआ है तो यहाँ से हम देख सकते हैं ए का कौन सा था, पपीता में विटामिन ए, ए का पहला हो गया, ठीक। बी का संतरा, संतरा में विटामिन सी, ठीक, तो बी का तीसरा, यहाँ पे मुझे हाँ डी ऑप्शन नहीं है, डी डी ऑप्शन रह गया, चलिए मैं यहाँ पे खुद ही बना देती हूँ कौन सा ऑप्शन है।
आपका ए, पपीता का चौथा, ठीक है। अच्छा ये सी ऑप्शन, हाँ ये है, और बी जो है संतरा, संतरे का अगर हम बात करें तो संतरे में विटामिन से सी पाया जाएगा, तो बी का तीसरा, बी का तीसरा यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, बी का तीसरा हो गया। सी का पहला खजूर में लौह, ठीक है, सी का पहला हो गया। रागी की बात करें तो कैल्शियम, तो डी में डी का दूसरा, ठीक। तो इस तरह से करेक्ट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाता है कि कौन कौन से पोषक तत्व इसमें पाए जाते हैं। भारत पर निम्नलिखित सूक्ष्म पोषक तत्वों पोषक पदार्थों की कमी संबंधी विकारों का उच्च बोझ है। मतलब कि कौन से ऐसे जो माइक्रो न्यूट्रिएंट हैं जिनकी की कमी भारत में ज़्यादा देखने को मिलती है। घेघा है, रतौंधी है, अल्पभार है, रक्ताल्पता है या संज्ञान है। तो सही विकल्प को चुनिए। तो इसमें जो यहाँ पर जो हमारा रतौंधी है, रतौंधी हम जानते ही हैं क्या हमारा ये है आपका कलर ब्लाइंडनेस, ठीक है। तो <clears throat> ये आपका रतौंधी हो गया और हम गॉइटर भी जान रहे हैं, गलकंड भी जान रहे हैं और साथ ही साथ में अनीमिया भी हमको देखने को मिलता है। तो यहाँ बी, ए और कौन सा है, अनीमिया, रक्ताल्पता, डी। तो A B D, A B D देखेंगे किसमें है, A B D option number B में है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाता है कि जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं उनकी जो कमी भारत में सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है, तो ये आयोडीन की डिफिशियंसी है और आपकी आयरन की डिफिशियंसी देखने को मिलती है और साथ ही साथ में आयरन की डिफिशियंसी देखने को मिलती है, सॉरी रक्ताल्पता में आयरन की डिफिशियंसी देखने को मिलती है और रतौंधी के कारण विटामिन ए की डिफिशियंसी देखने को मिलती है। तो यह सब हमारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है हमारा भारत में निम्नलिखित सूक्ष्म पोषक पदार्थों के कर्म का उच्च कमी का उच्च प्रचलन है। मतलब सबसे ज़्यादा इसमें कौन सी कमी होती है, विटामिन ए की, प्रोटीन की, कैल्शियम की, लौह की या विटामिन डी की। तो भारत में यहाँ पे दो ही पूछा है, अभी इसी से रिलेटेड क्वेश्चन हमने अलग से किया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो है विटामिन ए, विटामिन ए की डिफिशियंसी और आयरन एवं फोल, फोलिक एसिड की डिफिशियंसी देखने को मिलती है। तो आपका ए और ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर डी क्या होता है, या करेक्ट हो जाता है। ऑप्शन नंबर ए और आप ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाता है, तो इसलिए ये बी ऑप्शन में है, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, बी हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी जो है वह हमारा सही हो जाता है कि ये डिफिशियंसी आपको देखने को मिलती है। नेक्स्ट है, कुपोषण मानव शरीर में विभिन्न रक्षा प्रणालियों पर विपरीत प्रभाव डालता है। मतलब कुपोषण के कारण कौन सी रक्षा प्रणाली है जिन पर विपरीत प्रभाव डालता है? तो प्रतिजैविक निर्माण, फैगोसाइट्स की क्रिया, ऊतक अखंडता। ठीक है, तो ये हमारे एंटीबॉडीज के निर्माण में है और आपकी फैगोसाइटिक जो भी क्रियाएं होती हैं, विघटन उसका, उसके निर्माण, उसको करने में ऊतक अखंडता मतलब टिश्यू टिश्यू जो टूटते हैं उसमें, उक्त सभी में जो है कुपोषण विभिन्न ये सब, ये सारी हमारे शरीर की रक्षा प्रणालियां हैं ही, तो इस पर क्या विपरीत प्रभाव डालता है। ठीक है, तो प्रतिजैविक निर्माण मतलब एंटीबॉडीज का जो फॉर्मेशन होता है उसमें, और फैगोसाइटिक जो एक्टिविटीज हैं उसमें, और टिश्यू इंटीग्रिटी मतलब कि ऊतक अखंडता आदि कुपोषण मानव शरीर की विभिन्न रक्षा प्रणालियों पर विपरीत प्रभाव डालता है। ठीक, कैसा विपरीत प्रभाव डालता है? कुपोषण उस अवस्था को कहा जाता है जब मनुष्य को उसकी शारीरिक आवश्यकताओं के अनुकूल उपयुक्त मात्रा में सभी पौष्टिक तत्व नहीं मिलते हैं अथवा कोई तत्व आवश्यकता से अधिक या कम मिले, मिलते हैं। इस कारण मनुष्य की शारीरिक वृद्धि, समुचित विकास तथा कार्यक्षमता पर बुरा प्रभाव पड़ता है। यह मुख्यतः समाज में निम्न वर्गों में पाया जाता है। मतलब निर, नि, जो निम्न वर्ग हैं, जो आर्थिक रूप से जो निचले वर्ग हैं, उनमें क्या कुपोषण की स्थिति ज़्यादा देखने को मिलती है। निम्न में से कौन बच्चों में पीईएम के कारण, पीईएम का कारण है? ये ये आपका कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है। मातृ कुपोषण, गरीबी, गलत स्तन त्याज्यता या तनाव। तो जो इसमें पीईएम का जो मुख्य कारण है वह क्या है? तनाव, स्ट्रेस, यह उसका बहुत ही प्रमुख कारण है। नेक्स्ट है हमारा, भारत में पोषक तत्व की कमी में सर्वाधिक रूप से पाई जाने वाली बीमारी कौन सी है? सबसे ज़्यादा कौन सी बीमारी है जो पोषक तत्व के रूप में पाई जाती है? तो ऊर्जा, प्रोटीन कुपोषण, कैल्शियम की कमी, फास्फोरस की कमी या विटामिन सी की कमी। तो भारत में पोषक तत्व के कारण सर्वाधिक रूप से पाई जाने वाली बीमारी कौन सी है? ऊर्जा प्रोटीन की कमी है। क्या है? ऊर्जा और प्रोटीन की कमी है। कुपोषण सर्वाधिक पाए जाने, ऊर्जा और प्रोटीन दोनों की कमी होती है। शरीर के लिए आवश्यक संतुलित आहार लंबे समय तक ना मिलने से ही मिलना ही क्या कहलाता है? कुपोषण कहलाता है। कुपोषण के कारण बच्चों तथा महिलाओं के रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है, जिससे वे आसानी से कई बीमारियों के शिकार बन जाते हैं। कुपोषण से पीड़ित व्यक्ति को प्रोटीन युक्त संतुलित आहार लेने की सलाह दी जाती है। तो इस तरह से ये हमारा प्रश्न बनता है। नेक्स्ट है, सूची एक में दिए गए लक्षणों को सूची दो में दी गई बीमारियों से मिलान कीजिए। स्टीएटोरिया है आपका, न्यूरोसाइक्रेटिक मूत्र में प्रोटीन की अत्यधिक क्षति और प्लेटलेट्स एकत्रीकरण। जब भी हमें ऑप्शन में बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं तो इसमें हम ये मतलब इस चीज़ को हम ये नहीं कह सकते कि हमें सारे ऑप्शन आ रहे हों, ठीक है, ऐसा नहीं होता है। कभी-कभी क्या हम देखते हैं एक दो हमें जो आते रहते हैं उसको हम क्या करते हैं, मिलान करके हम देखते हैं कि आंसर हमारा बन रहा है या नहीं। जैसे कि हम लोग जानते हैं नेफ्रॉन, नेफ्रॉन क्या है हमारा, जो ये है, ये हमारे जो हमारी वो है किडनी है, उसका, उसकी क्या है, यूनिट है, ठीक है। तो अब मूत्र में प्रोटीन की अत्यधिक क्षति अगर हम देखें तो सी, सी वाले को हम किस में देखते हैं, सी वाले को हम देखें कि नेफ्रोटिक वाले में है, ठीक। तो सी का पांचवा, ठीक है, अगर हम सी का पांचवा से मिलान करते हैं तो हम सी का पांचवा से मिलान कर लें यहाँ पर, तो हम देखेंगे यहाँ पर हमको मिल गया, तो हम देखते हैं और ऑप्शन में ये नहीं दिखता है, तो निश्चित रूप से यह ऑप्शन नंबर बी ही होने वाला है। लेकिन उसके बाद मैं आपको, क्योंकि मुझे करना है तो मैं आपको बताती हूँ, जो स्टेटोरिया है वह क्या, क्या है, कुअवशोषण, मतलब कि एब्जॉर्प्शन का ना होना, ठीक। तो ये क्या है, ये आपका कुअवशोषण जो है ये ए का चौथा, ए का चौथा बनता है। ये ऑप्शन नंबर बी में आपके यहाँ पे भी अगर आपको ये भी आ रहा है तब भी आपका आंसर बन जाएगा। न्यूरोसाइक्रेटिक, ठीक है, न्यूरोसाइक्रेटिक जो ऑप्शन नंबर बी है वो उससे क्या हेपेटिक इनसे इंसेफेलोपैथी, ठीक है, वहाँ से होता है। तो ये आपका जो ऑप्शन नंबर बी है वह बनता है, ये आपका ए से पहले से बन जाता है, तो यहाँ पर ये देखिए बन गया। और सी का हमें पांचवा मिल ही गया था। डी का प्लेटलेट्स का एकत्रीकरण क्या है, सी वी डी है, तो डी का दूसरा यहाँ पे ये हो गया। तो इसी तरह से हम देखते हैं ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाता है। आपको जब भी ना आए तो आप अपने एक दो ऑप्शन कहीं ना कहीं से आप उसको, अगर आपने पढ़ाई की है तो आप कहीं ना कहीं से श्योर होंगे, आप उसी को पकड़ें और बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो, निश्चित रूप से आपका आंसर सही आ जाएगा। सूची एक में दिए गए पोषण मूल्यांकन विधियों को सूची दो में दिए गए उपकरणों के माध्यम से मिलाइए, ठीक है। तो आहार सर्वेक्षण अगर हम कर रहे हैं, आहार सर्वेक्षण विधि का अगर सर्वेक्षण किया जा रहा है तो वो क्या है, एफ एफ क्यू, ठीक, एफ एफ क्यू ये है आहार सर्वेक्षण विधि, ये आपका ए का तीसरा हो गया। मानवमिति, मानवमिति किसके माध्यम से होगी, एम यू ए सी, ठीक है, एम यू ए सी। जीव रासायनिक, जीव रासायनिक में क्या हो जाता है हमारा, एच बी, ठीक, और रोग विषयक, रोग विषयक में क्या है? बिटॉट्स स्पॉट। आहार सर्वेक्षण विधि के, विधि की एक विधि कौन सी है? एफ एफ क्यू है। हम्म, ये सॉरी, ये एफ एफ क्यू है। और मानवमिति जो मतलब कि शरीर की माप लेकर के हम देखते हैं स्तर की पोषण का क्या स्तर है, वो किस क्या है हमारा M U, M U S E है। जीव रासायनिक में हम अपने हीमोग्लोबिन का टेस्ट करते हैं। रोग विषयक में मतलब रोग के जो लक्षण हैं वह दृष्टिगोचर हो रहे हैं, तो बिटॉट्स स्पॉट मतलब आंखों पर इस तरह से तिकोने से धब्बे पड़ जाना। ठीक है, तो यहाँ पर इस तरह से अगर हम देखेंगे कि कौन सा ऑप्शन हमारा मैच कर रहा है, तो आहार सर्वेक्षण विधि एफ एफ क्यू जो है वो हमारा क्या ऑप्शन नंबर डी जो है उससे मैच करता है कि ये ए में भी जाता है और इसमें भी जाता है, तीसरे में भी जाता है, लेकिन हम ऑप्शन नंबर बी से ही पकड़ लेंगे। जब ऑप्शन नंबर बी में आप मानव मिति पे जाएंगे तो मानव मिति क्या है? एम यू ए सी। तो एम यू ए सी जो है वो मानव मिति है, या पाँचवें नंबर पर जाता है, तो इस तरह से ये हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाता है। जीव रासायनिक एच बी है, रोग विषयक बिटॉट्स स्पॉट है। ठीक है, तो इस तरह से ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या हो जाता है? करेक्ट हो जाता है। यहाँ पर ये कूट को आप देख लें इस तरह से, तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाता है हमारा करेक्ट हो जाता है। नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनसे एक अभिकथन है और दूसरा तर्क है। कथनों को पढ़िए और नीचे दिए हुए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर दीजिए। तो पोषण संक्रमण के कारण वर्तमान में भारतवर्ष में स्वास्थ्य देखभाल स्वास्थ्य देखभाल में आने वाली चुनौतियां दोनों तरह की हैं, अल्पपोषण व अतिपोषण की रोकथाम। और कारण इसका क्या है, रीज़न बता रहा है कि भारतवर्ष में जनसांख्यिकी संक्रमण के फलस्वरूप बुजुर्गों की जनसंख्या के अनुपात में बढ़ोतरी हो रही है। तो इसमें करेक्ट आंसर क्या होता है? ए और आर दोनों सही हैं, ए सही है लेकिन आर गलत है, ए गलत है लेकिन आर सही है, ए और आर दोनों गलत है। तो हम बिल्कुल ये, ये इससे हम बिल्कुल सहमत नहीं है कि आर गलत है। तो यहाँ पर जो पहली चीज़ है ये तो सही बात है, अल्प पोषण अतिपोषण दोनों हमको देखने को, अल्प पोषण में हमें कुपोषण हो रहा है और अतिपोषण में क्या हो रहा है, डायबिटिक और ब्लड प्रेशर जैसी बीमारियां बढ़ती जा रही हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका जो है कि ए सही है लेकिन आर गलत है। ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाता है, बिल्कुल सही हो जाता है। अगला प्रश्न है, सूची एक में दिए गए पौष्टिक तत्वों की कमी से होने वाले रोगों के लक्षणों की सूची दो में दिए गए उनके पोषक तत्वों के मिलान कीजिए और नीचे दिए गए कूट में सही उत्तर चुनिए। ठीक है, पौष्टिक तत्व से यहाँ पे आ, मिलान करना है, कौन कौन से रोग, किसकी किसकी डिफिशियंसी से कौन कौन से रोग होते हैं। ठीक, तो सबसे पहले हम जाते हैं किस पे, टिटैनी। टिटैनी हम जानते हैं किसकी कमी से होता है, टिटैनी हमारा होता है कैल्शियम की कमी से। ऑप्शन नंबर पाँच पर हम जा रहे हैं। ठीक है, ए का हो जाता है हमारा, ए का हमारा कौन सा होता है, पांचवा। ठीक, फिर दूसरा रोग जो है आपका एंगुलर स्टोमेटाइटिस, ये किसकी कमी से होती है? राइबी राइबोफ्लेविन, विटामिन बी टू की कमी से, ठीक। तो राइबो ये आपका बी का आपका हो जाता है चौथा, ठीक है। और फिर उसके बाद है माइक्रोसिटिक नॉर्मोक्रोटिक अनीमिया। तो माइक्रोसिटिक अनीमिया की बात कर रहा है तो ये फॉलिक एसिड की डिफिशियंसी से होता है। तो फॉलिक एसिड हमारा कहाँ है? यहाँ पर है। और जिंजवाइटिस, जिंजवाइटिस किसकी कमी से होता है? विटामिन सी की कमी से। विटामिन सी है, क्या चीज़ है? एस्कॉर्बिक एसिड ये। और आपका काइलो काइलो काइलोंचिया, जो काइलोंचिया है वो किसकी कमी से होता है? ये आयरन की कमी से होता है। तो ई का हमारा तीसरा हो जाता है। अब हम इसमें जाएंगे और ई का तीसरा ढूंढेंगे। ई का तीसरा ये है, ई का तीसरा ये है। उसके बाद हम पहला टिटैनी, टिटैनी किसकी? कैल्शियम की कमी से होता है। तो हम देखेंगे टिटैनी कैल्शियम की कमी से, तो ए का हमारा कैल्शियम पाँचवें पे आता है, तो यहाँ से हम पाँचवें पे पकड़ते हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो हमारा ऑप्शन नंबर ए है वो हमारे सही के दायरे में है। अब हम पूरा इसको चेक कर लेते हैं। बी का चौथा, बी हमारा कौन सा था? एंगुलर स्टोमाइटिस, ये है बी का हो गया हमारा चौथा राइबोफ्लेविन। तो हम यहाँ पर देखेंगे बी का चौथा ये करेक्ट हो जाता है। सी का हो जाता है छठा, सी का छठा ये है माइक्रोसिटिक अनीमिया है, नॉर्मोक्रोमिक एनीमिया, ये फोलिक एसिड की कमी से, तो ये हमारा करेक्ट हो जाता है। सी का हमारा कौन सा हो जाता है? छठा हो जाता है। डी के पहले पे जाएंगे तो डी में जिंजवाइटिस है। जिंजवाइटिस किसकी डिफिशियंसी से होता है? एस्कॉर्बिक एसिड की कमी से होता है। तो ये क्या किसकी कमी से होता है? एस्कॉर्बिक एसिड की कमी से होता है, तो विटामिन सी की कमी से हो जाता है। तो यहाँ पर इस तरह से हम देखते हैं ये हमारा सारा बिल्कुल सही होता है और आपका ये ऑप्शन नंबर ए एकदम सही है, ठीक। टिटैनी रोग किसकी कमी से हो जाएगा? टिटैनी रोग कैल्शियम की कमी से हो जाता है। एंगुलर स्टोमेटाइटिस, एंगुलर ये आपकी विटामिन बी टू मतलब राइबोफ्लेविन की कमी से होता है। माइक्रोसिटिक नॉर्मल ये नाइक्रोमिक अनीमिया, अनीमिया की बात अगर हम करें तो ये फोलिक एसिड की डिफिशियंसी से होता है। जिंजवाइटिस, जिंजवाइटिस आपका एस्कॉर्बिक एसिड अर्थात विटामिन सी की डिफिशियंसी से होता है। काइलोंचिया, काइलोंचिया हमारा आयरन की कमी से होता है, लौह लवण की कमी से होता है। तो इस तरह से यहाँ पे ख़त्म होता है। इस तरह से आज का सेशन हमारा यहीं पर ख़त्म होता है। और पढ़ाया हुआ पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें और कमेंट आप लोग ज़रूर करें। लाइक्स पढ़ने के बाद लाइक ज़रूर कर दें, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे और मुझे वीडियो बनाने में भी अच्छा लगेगा। Okay, keep learning.